हेलो नमस्ते, welcome to ETC online. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं आर के नारायण की लिखी हुई एक नॉवल tiger for malgudi. देखिए, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग नॉवल है और इसमें मेन कैरेक्टर्स तीन होते हैं, जिसमें से पहला है राजा, जो कि एक tiger है जो हमारी कहानी का मेन हीरो है, मेन कैरेक्टर है। दूसरा है मास्टर, ये एक एसेटिक पर्सन है, एक होली पर्सन है। और तीसरा है एक कैप्टन, जो एक सर्कस ऑनर है। ये तीन मेन कैरेक्टर्स है, बाकी और बहुत सारे कैरेक्टर्स इसमें आते रहेंगे, जैसे जैसे वो आते रहेंगे उनके बारे में बताते रहेंगे। तो चलिए बिना देरी के हम लोग करते हैं आज का चैप्टर स्टार्ट। सो, हमारी कहानी की स्टार्टिंग होती है जहां पे एक ओल्ड tiger हमें एक जू में बैठा हुआ दिखाई दे रहा है अपने पिंजरे में, और वो अपने मास्टर के आने का वेट कर रहा है। जू में वैसे तो बहुत सारे लोग आते रहते थे, लेकिन ये राजा, मतलब ये जो tiger है जिसका नाम राजा था, ये किसी की तरफ भी ध्यान नहीं देता था। कई बार ये अपने पिंजरे में बैठा बैठा सोचता था कि भगवान ने इसे ही इतना ज़्यादा भयानक रूप क्यों दिया है, जबकि बाकी के जो दूसरे जानवर होते थे जैसे पैरट, पिकॉक या फिर जो डियर वगैरह होते थे, ये हमेशा आर्टिस्ट या फिर पोइट को अट्रैक्ट किया करते थे। एक बार तो राजा अपनी खुद की इमेज देखता है पानी में और उससे खुद को ही डर लगने लगता है, इतना ज़्यादा भयंकर वो दिखाई देता था। जब ये tiger अपने पिंजरे में लेटा हुआ है तो ये अपने पुराने दिनों के बारे में सोच रहा है, जब ये अपनी मदर के साथ रहता था मैम्पी फॉरेस्ट में। उन दिनों में हमेशा इसकी मदर इसको प्रोटेक्ट करती थी और ये हमेशा ये सोचता था कि इसकी मदर हमेशा इसके साथ रहेगी। लेकिन एक दिन अचानक इसकी माँ गायब हो जाती है, एक दिन अचानक इसकी मदर गायब हो जाती है और ये उस समय पूरा अकेला हो जाता है, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा दुखी भी हो जाता है। अभी जब भी बाहर आता था खाने पीने के लिए तो बाकी जो दूसरे जानवर होते थे ये इसको नुकसान पहुंचाते रहते थे और इसको थ्रेट भी किया करते थे, धमकी भी दिया करते थे। तो ये बेचारा बहुत ही ज़्यादा भूखा रहता था, मतलब कहा जा सकता है कि ये बहुत ही बुरी हालत में हो गया था। लेकिन फिर इस तरीके से कैसे काम चलता? सो बाद में ये अपने आप को प्रूव करता है और पूरे फॉरेस्ट का किंग प्रूव हो जाता है। अब क्योंकि ये tiger था तो बाकी जितने भी एनिमल्स थे उन सबसे ज़्यादा ये पावरफुल था। जब भी कभी ये अपनी गुफा से बाहर आता तो बाकी लोग इसको देख के कांपने लग जाते थे। जैसे जो रैबिट वगैरह होते हैं और जो डियर वगैरह होते हैं, जब भी ये जंगल से जाता था तो वो इसके रास्ते से हट जाया करते थे। एक बार इसके रास्ते में एक पॉर्क्यूपाइन आ जाती है, सो ये उस पॉर्क्यूपाइन पे भी अटैक कर देता है। मतलब क्या होता है, वो जो पॉर्क्यूपाइन होती है वो अपने कांटे राजा को चुभो देती है और राजा की हालत इतनी ज़्यादा बुरी हो जाती है कि ये दो तीन दिन तक तो उठ भी नहीं पाता। ये जो इंसिडेंट था ये देख लिया था एक बंदर ने, और बंदर फिर बस इसका मजाक उड़ाता रहता है कि राजा किस तरीके से एक पॉर्क्यूपाइन से पिट के आ गया। राजा इसीलिए हमेशा मंकीज से नफरत भी किया करता था, क्योंकि वो हमेशा क्या किया करते थे, उसके बारे में रूमर्स फैलाया करते थे, अफवाह फैलाया करते थे। और जो क्रोज होते थे वो भी इसी तरीके से धोखेबाज होते थे, जो राजा की बातें सुन लेते और फिर इधर उधर जाके जंगल में फैला दिया करते थे। जंगल में एक और एनिमल था जिससे राजा हमेशा परेशान रहा करता था, और वो था लेपर्ड यानी तेंदुआ। ये हमेशा पेड़ पे चढ़ जाता और अपने आप को ये प्रूव करता कि मैं तुझसे ऊंचा हूं, मतलब मैं तुझसे ज्यादा पावरफुल हूं।
अब जंगल में जो टाइगर्स थे उनकी बॉडी पे जो धारियां होती है उनके बारे में एक अंधविश्वास भी फैला हुआ था। क्या अंधविश्वास फैला हुआ था कि एक बार किसी tiger ने एक फॉरेस्ट स्पिरिट यानी एक देवीय शक्ति को नुकसान पहुंचा दिया और उस देवीय शक्ति ने क्या किया, उसकी पीठ पर, tiger की पीठ पे गर्म कोयलों से पाप की निशानी बना दी। और ये जो कहानी थी ये भी लेपर्ड ने ही सुना रखी थी पूरे जंगल में tiger को बदनाम करने के लिए। इसलिए tiger हमेशा लेपर्ड से बदला लेना चाहता था और उसको सबक सिखाना चाहता था। लेपर्ड के अलावा राजा के लिए एक और प्रॉब्लम थी, एक फीमेल tiger, मतलब एक टाइग्रेस। एक बार वो एक वैली की तरफ जा रहा था जहां पे डियर आया करते थे, मतलब मोटे-मोटे हिरण आया करते थे। तो ये टाइग्रेस वहां पे रास्ते में लेटी हुई थी। राजा उसको बोलता है अपने रास्ते से हटने के लिए, लेकिन ये तो मना कर देती है। अब राजा का ईगो हर्ट हो जाता है और वो इस पर अटैक कर देता है। लेकिन इस बार राजा का सामना किसी ऐरे गहरे नत्थू गहरे से नहीं हुआ था। ये जो फीमेल टाइग्रेस थी ये भी अपने आप को पूरी तरह से ब्रेव प्रूव करती है और दोनों की लड़ते लड़ते हालत खराब हो जाती है। और फिर कोई आके इनको सजेस्ट करता है कि भाई इस तरीके से अगर तुम लोग लड़ते रहे तो तुम दोनों लड़ लड़ के ही मर जाओगे, इससे अच्छा तुम दोनों जब इतने पावरफुल हो, अगर तुम दोनों एक साथ मिल जाओगे तो तुम्हारी पावर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। और ये सजेशन दोनों को अच्छा लगता है और दोनों उसके बाद में दोस्त बन जाते हैं और दोनों की शादी हो जाती है, राजा की और उस टाइग्रेस की। थोड़े दिनों बाद में इनके बच्चे भी हो जाते हैं। अब दोनों में से क्या किया करता था, एक जना हमेशा बच्चों की देखभाल किया करता था घर पे रुक के, और एक जना बाहर जाके फॉरेस्ट में से खाना वगैरह लाया करता था। एक बार राजा ने जंगल में कुछ अजीब सी आवाजें सुनी और वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया। जब उसने देखा तो टाइग्रेस और उसके बच्चों का कोई नामो निशान ही नहीं था। तो वो उनको ढूंढने के लिए बाहर जाता है और देखता है कि कुछ लोग टाइग्रेस को और उसके बच्चों को एक गाड़ी में बंद करके ले जा रहे हैं। अब राजा उसके पीछे पीछे जाता है और जाते जाते एक गांव में पहुंच जाता है। गांव, पूरा गांव सोया हुआ था और वो बिना आवाज किए टाइग्रेस को और अपने बच्चों को ढूंढने लगता है। उसको वो गाड़ी तो मिल जाती है जिस गाड़ी में उस टाइग्रेस को और बच्चों को लाया गया था, और राजा ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और गांव के जानवरों को खाने लग जाता है, गांव वालों के जानवरों को खाने लग जाता है, मार मार के खाने लग जाता है। विलेजर्स ने फील किया कि कोई एक tiger है जो उनके जानवर का शिकार कर रहा है। एक बार तो राजा ने एक बकरी के बच्चे को पकड़ लिया खाने के लिए और ये बकरी का बच्चा जोर जोर से चिल्लाने लग गया, जिससे कि गांव वाले जाग गए और सब लोग हाथ में मशाल लेकर, लकड़ियां, डंडे लेकर आ जाते हैं। और राजा को तब फील होता है कि यार ह्यूमंस तो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होते हैं, और इसलिए राजा फिर वहां से तुरंत ही भाग जाता है। अब राजा के इस अटैक के बाद में सब लोगों ने, विलेजर्स ने डिसाइड किया कि वो जाके कलेक्टर से मिलेंगे, और वो जाके कलेक्टर से मिलते हैं और बोलते हैं कि आप हमारी हेल्प करो, एक tiger हमारे एनिमल्स को मार रहा है। कलेक्टर उनसे एफिडेविट मांगता है, एफिडेविट उनके पास क्योंकि था नहीं, इसलिए कलेक्टर उनकी कोई हेल्प नहीं कर पाया। अब राजा क्या करता था, हंटिंग करने के बाद में मैम्पी की पहाड़ियों में जाके छिप जाया करता था, मैम्पी फॉरेस्ट में जाके छिप जाया करता था, इसलिए लोग उसे ढूंढ भी नहीं पाते थे क्योंकि यहाँ तक कोई इंसान पहुंच ही नहीं पाता था।
एक बार कैप्टन नाम का एक आदमी था जो कि एक tiger को पकड़ने के लिए वहां पे आया। जब विलेजर्स उससे पूछते हैं तो वो बोलता है कि पहले उसके पास एक पोनी था, एक येलो मंकी था और एक पैरट था जिसे वो सर्कस चलाने के लिए ही लेकर आया था। लेकिन बाद में उसने अपने पोनी को तो सेल कर दिया, पोनी को तो बेच दिया था। उसके पास सिर्फ मंकी और सिर्फ एक पैरट ही था जिससे वो इधर उधर लोगों को करतब दिखाया करता था। और कैप्टन से पैरट और मंकी खरीद लेता है और सर्कस का काम सीखने के लिए दादाजी नाम के एक आदमी के पास जाता है। दादाजी जो कि एक सर्कस चलाया करते थे जिसका नाम था दादाजी ग्रैंड सर्कस। अब दादाजी कैप्टन से उसकी पूरी डिटेल लेते हैं कि वो क्या करता है, क्या नहीं करता, कहाँ रहता है, कहाँ नहीं रहता। और फिर उसके बाद दादाजी कैप्टन को रख लेते हैं अपने सर्कस की देखभाल करने के लिए। अब जैसे जैसे टाइम निकलता चला गया, दादाजी कैप्टन के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट रहने लग गए। और जब बाद में दादाजी अब पूरी तरह से हेल्पलेस हो गए तो उन्होंने क्या किया, कैप्टन को अपना पार्टनर बना लिया। थोड़े दिनों में दादाजी की डेथ हो जाती है और अब कैप्टन ही उस पूरे सर्कस का मालिक बन चुका था। कैप्टन अब सर्कस को malgudi लेकर आ गया था और उसने पुणे वाली जमीन भी बेच दी थी जिससे वो बहुत ही ज़्यादा रिच हो गया था। कैप्टन के पास एक और पर्सन था जिसका नाम था आनंद। ये चीफ एग्जीक्यूटिव था, मतलब उस पूरे सर्कस का चीफ एग्जीक्यूटिव था आनंद। और ये दोनों अच्छे से सर्कस के जानवर की देखभाल किया करते थे। अब एक बार कैप्टन कलेक्टर के पास जाता है अपने लाइसेंस को रिन्यू करवाने के लिए और उसी जगह पे क्या होता है, गांव वाले भी आए हुए होते हैं। तो गांव वाले इधर tiger की बात कर रहे होते हैं कि हमारे विलेज में ऐसे ऐसे एक tiger आ गया। यहीं पे जो कैप्टन होता है, जब वो tiger नाम को सुनता है तो वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टेड हो जाता है, क्योंकि उसने दादाजी से सुना था कि अगर कभी भी तुम्हें कोई भी चीता मिले, कोई भी tiger मिले, तो tiger को कभी छोड़ना मत, उससे सर्कस को बहुत ज़्यादा फायदा हो सकता है। सो कैप्टन जाता है उन विलेजर्स के पास में और उनसे पूछता है क्या क्या प्रॉब्लम है। विलेजर्स उसको सारी प्रॉब्लम बता देते हैं। तो कैप्टन बोलता है ठीक है, तुम मुझे एड्रेस दे दो, मैं तुम्हारे गांव में आ जाऊंगा, तुम्हारे विलेज में आ जाऊंगा और तुम्हारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं तुम लोगों को दे दूंगा। अब थोड़े दिनों बाद में कैप्टन उस विलेज में पहुंच जाता है। अपनी गाड़ी को तो वो हाईवे पे पार्क कर देता है और विलेज में पैदल पैदल ही जाता है। कुछ लोगों को लगता है कि गांव में पुलिस आ गई, लेकिन जो लोग कैप्टन से मिले हुए थे वो बोलते हैं कि ये पुलिस नहीं है, ये तो एक हंटर है। कैप्टन बोलता है कि मैं यहाँ पे tiger को मारने के लिए नहीं आया, बल्कि मैं तो tiger को ले जाने के लिए आया हूँ। तो विलेजर्स बोलते हैं कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें तो सिर्फ tiger से छुटकारा चाहिए, आप चाहे उसे मार के ले जाओ या फिर उसे पकड़ के ले जाओ, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। कैप्टन और विलेजर्स मिलकर प्लान बनाते हैं राजा को पकड़ने के लिए, लेकिन जो राजा था ये बड़ा चालाक था, ये बिल्कुल भी पकड़ में नहीं आता था। तो एक बार क्या करता है कैप्टन, क्या करता है, अपने पूरी बॉडी पे कुछ लीव्स लपेट के और एक पेड़ के ऊपर बैठ जाता है और एक छोटा सा मेमना होता है, मतलब बकरी का बच्चा होता है, उसको रख देता है। इस बार राजा की किस्मत खराब थी कि राजा इस झांसे में फंस गया और जैसे ही राजा उस मेमने की तरफ बढ़ता है वो एक लोहे के पिंजरे में आकर कैद हो जाता है, बंद हो जाता है। अब राजा को पकड़ लिया गया एक पिंजरे में और उसको सिटी ले जाया जा रहा था, शहर ले जाया जा रहा था। जब भी रास्ते में वो लोग रुकते चाय पानी पीने के लिए तो उसी समय राजा बहुत तेज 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 दहाड़ने लग जाता, रोड करने लग जाता। बाकी जो आसपास में जाने वाले लोग होते थे वो भी इसको देखने के लिए आ जाते थे। राजा उस पिंजरे को तोड़ने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है, लेकिन क्योंकि वो लोहे के बने हुए थे इसलिए राजा के सिर से खून आने लग जाता है, लेकिन वो पिंजरा बिल्कुल भी नहीं टूटता। और कैप्टन और सर्कस के जो दूसरे लोग होते हैं ये राजा की ये हालत देखकर हंसने लग जाते हैं। राजा को भूखा रखा जाता है, चार दिन तक राजा को भूखा रखा जाता है, इसलिए वो बिल्कुल ही फीबल हो चुका था, कमज़ोर हो चुका था। अब तो इतना ज़्यादा कमज़ोर वीक हो चुका था कि वो मुश्किल से ही खड़ा हो पाता था। एक दिन राजा के पिंजरे का दरवाज़ा खोला जाता है और उसको एक रूम में लाया जाता है जहां पे एकदम बीचों बीच कैप्टन बैठा हुआ था। वो राजा को ऑर्डर दे रहा था। उसके एक हाथ में तो हंटर था और दूसरे हाथ में एक चेयर थी। कैप्टन राजा के फेस पे कई बार वार करता है, कई बार मारता है और जो tiger होता है इसको बहुत ज़्यादा पेन होता है। इतना ज़्यादा पेन तो इसने अपनी पूरी लाइफ में कभी फील नहीं किया था। कैप्टन राजा को रन करने के लिए ऑर्डर देता है, भागने के लिए ऑर्डर देता है, लेकिन राजा को समझ नहीं आता और राजा को और ज़्यादा पिटाई लगती जाती है। पूरे सर्कस में एक लंगूर था, एक एप था जो सबसे ज़्यादा फ्री होकर घूमा करता था। कभी चेयर पे बैठ जाता, कभी वो लोअर कोट वगैरह या फिर टोपी वगैरह पहनता रहता था, कभी सिगरेट भी पीता था और कैप्टन के साथ भी बहुत हंसी खुशी रहता था। उस लंगूर ने आके tiger को बोला, राजा को बोला कि भाई जैसा कैप्टन बोल रहा है वैसा तुम कर लो। अब राजा समझ गया कि भाई अगर मुझे यहीं पे रहना है तो मुझे कैप्टन के ऑर्डर को फॉलो करना पड़ेगा और वो उसके ऑर्डर को फॉलो करता है, जिससे खुश होकर कैप्टन उसको मीट देता है खाने के लिए और पीने के लिए उसको पानी देता है। और राजा को समझ आ जाता है कि मुझे कैप्टन के ऑर्डर को अब से फॉलो करना है। तो राजा ने अपना एक लेवल तो क्रॉस कर लिया था। अब राजा का दूसरा लेवल था जिसमें उसको जंप करना था। उसको इस वर्ड का मतलब ही नहीं पता था, जंप करने का मतलब क्या होता है, जंप क्या होता है, इसलिए राजा को और ज़्यादा टॉर्चर किया जाता है। लेकिन फिर राजा धीरे धीरे, क्योंकि राजा हमेशा कैप्टन को खुश करना चाहता था, इसलिए राजा धीरे धीरे ये बात भी सीख जाता है। सर्कस में कैप्टन ये अनाउंस करता था कि राजा 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भागेगा और अगर कोई मेरी इस बात को गलत प्रूव करता है तो उसको 500 रुपया दिया जाएगा। और कैप्टन सौ सौ के पांच नोट हाथ में हिला के दिखाया करता था उछाल उछाल के। लेकिन हमेशा कैप्टन ही सही प्रूव होता था क्योंकि राजा हमेशा उसकी कंडीशन को फुलफिल कर लिया करता था। सर्कस में और भी दूसरे बहुत सारे डिपार्टमेंट्स थे जैसे जिम्नास्ट, ट्रैपेज। अभी जो ट्रैपेज टीम थी, ट्रैपेज मतलब होता है वो जो बड़ा वाला झूला होता है जो हवा में ही झूलता रहता है, उसको ट्रैपेज बोलते हैं। सो यहाँ पे एक और नया कैरेक्टर हमारे पास में आता है और वो है कैप्टन की वाइफ जिसका नाम था रीटा। ये ट्रैपेज की चीफ थी, मतलब ट्रैपेज टीम की ये चीफ थी। एक दिन कैप्टन अपने चीफ एग्जीक्यूटिव को बुलाता है और उससे बोलता है कि ट्रैपेज के बारे में उसके माइंड में एक नया आइडिया है और वो नया आइडिया ये था कि जितने भी ट्रैपेज टीम के परफॉर्मर्स हैं उन सबको एक रिंग ऑफ फायर में से होकर गुजरना पड़ेगा, यानी कि आग के गोले में से होकर गुजरना पड़ेगा। लेकिन रीटा इस काम के लिए मना कर देती है और इस पे कैप्टन रीटा की जगह लैला, जो कि एक दूसरी और कैरेक्टर है, उसको ट्रैपेज टीम का चीफ बना देता है।
और रीटा और कैप्टन के बीच में लड़ाई हो जाती है और रीटा हमेशा सर्कस को छोड़कर जाने के लिए थ्रेट कर देती है, धमकी दे देती है और रीटा सर्कस छोड़ देती है। अब जो ट्रैपीज टीम है उसकी नई चीफ है लैला। अब राजा के लिए जो नेक्स्ट राउंड था, जो नेक्स्ट लेवल था, उसमें उसको एक रिंग ऑफ फायर से जंप करना था। ये बहुत ही ज़्यादा टफ काम था, लेकिन फिर भी राजा जैसे तैसे इस काम को भी कर लेता है और उसको रिवॉर्ड के रूप में वापस से मीट और वाटर दिया जाता है, पानी दिया जाता है। एक बार राजा के सामने एक प्लेट रखी गई, इस प्लेट में मिल्क रखा गया, दूध रखा गया और सामने एक बकरी के बच्चे को रखा गया, एक मेमने को रखा गया। अब राजा को लगा कि भाई ये जो बकरी का बच्चा है ये तो मेरा खाना है, ये तो मेरे लिए डिनर है, तो वो उसकी तरफ जाने की कोशिश करता है, लेकिन जो कैप्टन होता है वो उसको हंटर से मारने लग जाता है और राजा वहीं पर रुक जाता है। करना क्या था कि उस बकरी को और राजा को उसी प्लेट में से एक साथ दूध पीना था। अब ये शो बहुत ही ज्यादा अच्छा चल रहा था। इनफैक्ट राजा इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा था कि जो कैप्टन है वो हमेशा राजा को ही प्रेज किया करता था। उसकी जो वाइफ थी रीटा, उसको भी प्रेज नहीं किया करता था और इसलिए जो रीटा थी ये हमेशा राजा से ही जलती रहती थी। अब कैप्टन इस बार डिसाइड करता है कि वो जुबली शो ऑर्गेनाइज करेगा और ये जुबली शो ऑर्गेनाइज करने का प्लान वो करता है एल्बर्ट मिशन कॉलेज में। तो एक दिन में तीन शो होने थे, एक नून में होना था, एक इवनिंग में और एक नाइट में। और राजा का जो शो होता था वो हमेशा नाइट में ही होता था, एकदम लास्ट में, जिसमें राजा पहले तो रनिंग किया करता था, फिर रिंग ऑफ फायर में से वो जंप किया करता था और फिर लास्ट में जाके वो दूध पिया करता था। तो इस तरीके से जुबली शो एकदम सक्सेसफुल चल रहा था। जब भी राजा उस बकरी के साथ में दूध पीता था तो राजा हमेशा ये सोचता था कि कैसे जैसे मुझे एक चांस मिल जाए इस बकरी को मार के खाने का। एक बार राजा को चांस भी मिल जाता है। एक बार होता क्या है कि अचानक से सर्कस में जब ये शो चल रहा था, जब राजा और बकरी दोनों दूध पी रहे थे, तो अचानक से कहीं से आवाज़ आने लग जाती है। कैप्टन जाता है देखने के लिए कि आवाज़ कहाँ से आई, शायद ऊपर कोई सीढ़ियों से नीचे गिर गया था। तो मौका देखकर राजा उस बकरी को खा जाता है और बस चारों तरफ अफरा तफरी मच जाती है, सब लोग डर के इधर उधर भागने लग जाते हैं। और कैप्टन का ये जो सुपर हिट शो था ये भी अब फ्लॉप हो जाता है। कैप्टन को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, वो राजा को बहुत ज़्यादा मारता है, बहुत ज़्यादा उसको टॉर्चर करता है और उसको खाने के लिए भी बिल्कुल भी नहीं देता, सिर्फ उसको हमेशा पनिशमेंट ही दिया करता था। अब थोड़े दिनों बाद में राजा के सामने वापस से एक बकरी को रखा जाता है ये देखने के लिए कि अब राजा सुधरा है नहीं सुधरा, लेकिन राजा अब तो बकरी की तरफ बिल्कुल ध्यान भी नहीं देता था। अब जब ये जुबली शो खत्म हो गया तो उसके बाद कैप्टन सोच रहा था अब एक दो वीक के लिए आराम कर लेते हैं, लेकिन तभी कैप्टन के पास एक ऑफर आता है। एक पर्सन था जिसका नाम था मदन या मधुसूदन, ये एक फिल्म डायरेक्टर था और इसने राजा को अटैक करते हुए देखा था उस बकरी के ऊपर, तो ये राजा को लेकर एक फिल्म बनाना चाहता था, इसलिए कैप्टन के पास जाता है ये ऑफर लेकर और बोलता है कि मैं एक फिल्म बनाना चाहता हूँ जिसमें एक आदमी को एक tiger से लड़ाई करनी है। कैप्टन को क्योंकि अच्छे पैसे वो ऑफर कर रहा था इसलिए कैप्टन रेडी हो जाता है, मान जाता है और वो बोलता है उसे लोकेशन डिसाइड करो। इस पे तीन लोकेशन फाइनलाइज की जाती है। पहली लोकेशन को कैप्टन डिनाई कर देता है, ये बोलते हुए कि वो मैम्पी फॉरेस्ट के पास में थी। दूसरी लोकेशन को इसलिए मना कर देता है क्योंकि वो एक टाउन के पास में थी। तीसरी जो लोकेशन है उसको फाइनलाइज कर लिया जाता है क्योंकि ये एक फॉरेस्ट वाला एरिया ही था। अब मदन उस मूवी की पूरी तैयारी शुरू कर देता है। मूवी का जो मेन कैरेक्टर था ये था जग्गू। जग्गू वो ही पर्सन था जिसको उस tiger से फाइट करनी थी। और मदन जो फिल्म डायरेक्टर था उसने जग्गू को एक विलेज में लोकल रेसलिंग में देखा था, मतलब विलेज में एक रेसलिंग हो रही थी वहां पे देखा था जिसमें जग्गू एक साथ चार चार लोगों को पीट रहा था। ये देखकर मदन बहुत ही ज्यादा इंप्रेस हो जाता है और उसने उसी समय डिसाइड कर लिया था कि वो जग्गू को tiger को लेकर एक मूवी बनाएगा। अब जग्गू वैसे तो बहुत ही पावरफुल था, लेकिन tiger से हमेशा ये डरता था। तो होता क्या है कि जब ये लोग डिसाइड कर रहे होते हैं, कैप्टन और मदन जब डिसाइड कर रहे होते हैं कि भाई tiger को कंट्रोल करने के लिए हमें हंटर की जगह पे एक छोटी सी मशीन को यूज़ करना चाहिए, तो इसी समय पता चलता है कि जग्गू तो भाग गया। अब क्योंकि जग्गू बहुत ज़्यादा डरता था tiger से, इसलिए वो वहां से भाग जाता है। मदन हर जगह जग्गू को ढूंढता है लेकिन वो कहीं नहीं मिलता। लास्ट में जाके वो एक टेम्पल में मिलता है। मदन उसे अपनी कार में बैठा के लेकर आता है। जैसे वो अपनी कार के दरवाजा खोलता है, जग्गू तो वापस से भाग जाता है। मदन जग्गू को चिल्लाते हुए वार्न करता है कि या तो तू रुक जा, नहीं तो मैं तेरे पीछे tiger छोड़ दूंगा। और जग्गू जहां पे होता है वहीं पे वो रुक जाता है। फिर जग्गू को बहुत ज्यादा हाथा जोड़ी करके मनाना पड़ता है, थोड़े ज्यादा पैसे ऑफर करके। राजा लेकिन बिल्कुल भी हैप्पी नहीं था। राजा बहुत ही ज्यादा परेशान था। एक बार वापस से राजा के सामने एक बकरी को लाया जाता है और राजा इसकी तरफ कोई भी ध्यान नहीं देता। अब इस पे क्या होता है, कैप्टन को बड़ा गुस्सा आ जाता है और कैप्टन उसको इतना ज्यादा टॉर्चर करता है कि इस बार तो राजा का दिमाग घूम जाता है। और राजा क्या करता है, सीधा कैप्टन को मार देता है। अब क्योंकि राजा ने कैप्टन को मार दिया था इसलिए राजा तो फ्री हो गया था, लेकिन चारों तरफ सारे के सारे लोग डर गए, इधर उधर भागने लग जाते हैं। राजा वहां से निकल के एक सिटी में पहुंच जाते हैं। वहां पे भी लोग जब राजा को देखते हैं तो वो इधर उधर भागने लगते हैं। सब लोग अपने घर के खिड़की दरवाजे सब बंद कर लेते हैं। राजा बीच रास्ते में से जहां जहां से जा रहा होता है सब लोग इधर उधर भाग जाते हैं। कुछ रेस्टोरेंट में लोग खाना खा रहे थे। राजा जब वहां पे रुकता है तो उसे देखकर सारे लोग वहां से भी भाग जाते हैं। जब ये इन्फॉर्मेशन पहुंचती है कि सिटी में एक tiger आ गया तो स्कूल की भी छुट्टी कर दी जाती है। अब स्कूल की छुट्टी करने के बाद में जो स्टूडेंट्स घर पे जा रहे होते हैं, जब वो रास्ते में tiger को देखते हैं तो वो भी वापस भाग के स्कूल में ही आ जाते हैं और tiger भी उन्हीं के पीछे पीछे, मतलब राजा भी उन्हीं के पीछे पीछे वापस स्कूल में आ जाता है। अब जब tiger स्कूल में आता है तो वो प्रिंसिपल के ऑफिस में घुस जाता है और वहां पे जाके सो जाता है। और लोग क्या करते हैं, उस ऑफिस को बंद कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे किस्मत बेचारे प्रिंसिपल की खराब थी, उस ऑफिस में प्रिंसिपल भी होता है और वो भी अंदर रूम में ही बंद हो जाता है। अब पूरे स्कूल में बहुत सारे लोग इकट्ठा हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ हो जाती है। हर कोई अपने बच्चों के बारे में चिंता कर रहा था, परेशान हो रहा था। स्कूल में इतनी सारी भीड़ को देखकर एक होली पर्सन वहां पे आता है, एक एसेटिक पर्सन यानी एक प्रीस्ट या साधु हम मान सकते हैं, वो भी वहां पे आता है और वो उस tiger के बारे में लोगों से ज़्यादा जानने के लिए कोशिश कर रहा था कि अंदर कौन है, किस तरीके से वो tiger आया। लेकिन परेशान होकर जो टीचर्स होते हैं वो उसे डांट के स्कूल के बाहर भगा देते हैं। और सब लोग अब डिसाइड कर रहे थे कि tiger को किस तरीके से बाहर निकाला जाए। जो मैथ के टीचर होते हैं वो सजेस्ट करते हैं कि पुलिस को बुला लेना चाहिए। बाकी सब लोग भी बोलते हैं हाँ पुलिस ही अब इस मामले में कुछ कर सकती है। अब ये एसेटिक पर्सन वापस आता है, होली पर्सन वापस आता है और बोलता है कि बच्चों को तो बिना शोर के यहाँ से बाहर निकाल दो, लेकिन टीचर्स उसे वापस से डांट के भगा देते हैं और वो वापस से बाहर आ जाता है। अब जो पेरेंट्स थे वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं, पूरी स्कूल को आग लगाने की वो धमकी देने लगते हैं। तभी यहाँ पे एक हंटर आता है, हंटर का नाम होता है अल्फोंसे। ये एक बहुत ही अच्छा हंटर माना जाता है और ये बोलता है कि उस tiger को तो मैं बहुत ईजिली मार सकता हूँ। लेकिन वो एसेटिक पर्सन यानी वो साधु अल्फोंसे के पास आता है और बोलता है कि tiger को मारने की जरूरत नहीं है, हम बिना मारे भी tiger से बाकी सारे लोगों को बचा सकते हैं। लेकिन अल्फोंसे उसकी बात बिल्कुल भी नहीं सुनता और बोलता है कि तुम सब लोग बाहर चले जाओ, उस tiger को तो अकेला मैं देख लूंगा। अब जिस रूम में tiger बंद था उसी में क्योंकि प्रिंसिपल भी बंद था, इसलिए tiger को मारना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। इसलिए अल्फोंसे क्या करता है, एक लैडर मंगवाता है, एक सीढ़ी मंगवाता है ताकि वो छत पे जा सके और वहां से जाके देख सके क्या सिचुएशन है। दो स्टूडेंट्स होते हैं जिसमें से एक का नाम शेखर होता है और एक उसका फ्रेंड होता है रामू। ये दोनों लैडर लाके देते हैं और ऊपर जाते हैं छत पे और छत की पट्टियों को हटाते हैं। वहां से एक छोटा सा होल बना दिया जाता है जिसमें से ये दिखाई दे रहा था कि अब अंदर tiger है। लेकिन जब अल्फोंसे अंदर tiger के साथ साथ प्रिंसिपल को भी देखता है तो अल्फोंसे बोलता है कि अभी tiger को मारना बिल्कुल भी सही नहीं होगा, प्रिंसिपल को खतरा हो सकता है। जो स्टूडेंट शेखर होता है वो ऊपर जाता है और अपने प्रिंसिपल को बोलता है कि सर आप बिल्कुल भी चिंता मत करो, परेशान मत हो, मैं अभी आपके लिए खाना लेकर आऊंगा। और प्रिंसिपल इसको बोल रहा होता है अरे बेवकूफ़ चुप हो जा, अभी tiger जाग जाएगा। लेकिन ये तो मानता ही नहीं है। तभी थोड़ी देर बाद में क्या होता है, स्कूल के बाहर एक कार आकर रुकती है। इसमें सेव tiger कमेटी के मेंबर्स थे जिन्हें उस साधु ने बुलाया था, उस प्रीस्ट ने बुलाया था। ये अल्फोंसे जो हंटर होता है उसके नीचे बुलाते हैं। अल्फोंसे बोलते हैं कि मुझे मेरे काम में डिस्टर्ब मत करो, नहीं तो ये tiger हमें किसी भी तरह का नुकसान पहुंचा सकता है। सेव tiger कमेटी वाले जो लोग होते हैं, जो मेंबर्स होते हैं, वो बोलते हैं कि हमें टाइगर्स को नहीं मारना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी टाइगर्स हमारे पास बहुत कम है, उनकी पॉपुलेशन बहुत कम हो चुकी है। अल्फोंसे बोलता है भाई ये अभी ज्ञान देने का टाइम नहीं है, अभी हमें प्रिंसिपल की जान बचानी है। इसी टाइम पे क्या होता है, जो tiger होता है उसकी नींद खुल जाती है। पहले वो सो रहा था और वो जाग जाता है, और जो प्रिंसिपल होता है वो बेचारा डर के कारण दूध छत्ती में चढ़ जाता है, मतलब ऊपर पट्टी पे चढ़ जाता है और एकदम कांप रहा होता है। अल्फोंसे क्योंकि किसी भी कीमत पे उस tiger को मारना चाहता था, इसलिए अल्फोंसे सेव tiger कमेटी के चीफ को एक पेड़ के नीचे लेकर जाता है और उसको रिश्वत दे देता है और बोलता है मुझे बस tiger मार लेने दो। अब जो स्टूडेंट होता है शेखर, वो वापस छत पे जाता है अपने टीचर के लिए, मतलब प्रिंसिपल के लिए खाना लेकर छत पे जाता है और वहां से आवाज़ देता है, लेकिन अंदर से कोई आवाज़ नहीं आती। तो इस पे सब लोगों को लगता है कि भाई प्रिंसिपल तो मर गए, मतलब tiger ने प्रिंसिपल को मार दिया। अब जो वाइस प्रिंसिपल है वो बड़ा खुश हो जाता है कि भाई उसका आगे का रास्ता साफ हो गया प्रिंसिपल बनने का, लेकिन साथ ही साथ प्रिंसिपल की किस्मत पे उसको थोड़ा सा दुख भी होता है। पूरे स्कूल में बहुत ही ज़्यादा क्राउड हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा लोग शोर मचाने लग जाते हैं। अब अल्फोंसे उस रूम की चाबी लेता है जिस रूम में वो tiger और प्रिंसिपल दोनों बंद थे, और उस रूम में जाने की ट्राई करता है। लेकिन उस रूम में जाने से पहले, क्योंकि वो जो tiger को देख के अल्फोंसे इतना ज़्यादा डर जाता है कि वो सोचता है कि होशो हवास में तो मैं tiger को मार नहीं सकता, इसलिए वो सोचता है चलो थोड़ी सी दारू पी लेते हैं। सो वो दारू पीने के लिए जब बैठता है तो पूरी बोतल ही खाली कर देता है और वहीं पे लुढ़क जाता है, मतलब टुन्न हो जाता है वहीं पे और सो जाता है और उसको नींद आ जाती है। अब एसेटिक पर्सन आता है, साधु आता है अल्फोंसे के पास और उससे वो चाबी निकालता है और चाबी निकाल के सीधा उस रूम में चला जाता है जिस रूम में प्रिंसिपल और tiger बंद था। जो tiger है वो पूरी तरह से प्रिपेयर्ड था कि जैसे ही कोई रूम में आएगा मैं उस पर अटैक कर दूंगा, लेकिन वो इतना ज़्यादा कमज़ोर हो चुका था भूख की वजह से tiger कि वो अटैक ही नहीं कर पाता। और जब साधु उसके पास जाता है तो वो उसे बड़े प्यार से प्रवचन देने लग जाता है कि देखो मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाने आया हूं, और उससे फ्रेंडली बातें करने लग जाता है, जिस पे tiger इंप्रेस हो जाता है और जैसे वो साधु बोलता है वैसा ही वो मानने लग जाता है। साधु प्रिंसिपल को ऑर्डर देते हैं रूम से बाहर जाने के लिए और उसके बाद में अपने साथ tiger को लेकर उस रूम से बाहर निकलते हैं। सारे के सारे लोग सरप्राइज हो जाते हैं एक साधु के साथ tiger को इतनी शांति से चलते हुए देखकर। सब लोग बात करने लग जाते हैं कि यार ये कौन पर्सन है, ये शायद हिमालय से आया है, इसने बहुत सारी तपस्या की है या इसके पास कोई जादुई शक्ति है। लेकिन यहाँ पे एक और कैरेक्टर का इंट्रोडक्शन होता है जिसका नाम होता है जयराज, जो कि पिक्चर्स को फ्रेम किया करता था। वो बताता है कि पहले ये जो पर्सन है इसने इंडिपेंडेंस मूवमेंट में भी पार्टिसिपेट किया था और इसकी माँ पागल हो गई थी और उसके बाद में ये अचानक से गायब हो गया। मतलब उस पंडित के बारे में बताया जाता है, साधु के बारे में बताया जाता है जिसके साथ में tiger वहां से चला गया था। अब दूसरी तरफ हम अल्फोंसे की बात कर लेते हैं जो कि पी के पड़ा हुआ था टुन होकर। शाम को उसकी नींद खुलती है और वो देखता है कि पूरा का पूरा स्कूल खाली हो चुका है। लोग उसे बताते हैं कि भाई एक पंडित आया और वो tiger को लेकर चला गया। अल्फोंसे बोलता है सब लोगों ने मुझे धोखा दे दिया और ऐसे मन ही मन बड़बड़ाते हुए वहां से चला जाता है। अब tiger और प्रीस्ट दोनों जहां से निकलते हैं सब लोग जो भी उन्हें देख रहे थे वो बहुत ही ज्यादा सरप्राइज हो जाते हैं। एक जगह पे तो कुछ लोग गाते बजाते हुए जा रहे थे, कोई जुलूस निकाल रहे थे। जब लोग tiger को देखते हैं तो इधर उधर भागने लगते हैं। इस पे वो साधु बोलता है, एसेटिक पर्सन बोलता है कि डरने की कोई जरूरत नहीं है, ये tiger एकदम पालतू है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। फिर थोड़ी देर बाद में वो आगे एक ऐसी जगह पे जाते हैं जहां पे लोग लड़ाई कर रहे थे। वहां पे जाते हैं तो वो लोगों को बोलता है कि अगर तुम लोग शांत नहीं हो तो इस tiger को मैं तुम्हारे पीछे छोड़ दूंगा, और सारे के सारे लोग एकदम शांत हो जाते हैं। अब ये दोनों मैम्पी माउंटेन रेंज में पहुंच जाते हैं। साधु भी बहुत ही ज्यादा खुश था। साधु जिसे यहाँ पे मास्टर बोला गया है, ये बहुत ही ज्यादा खुश था और दोनों साथ-साथ वहां पे रहने लग जाते हैं। पूरे दिन भर मास्टर मेडिटेशन किया करता था और शाम को जाके वो उस tiger को इधर उधर की गीता की बातें बताने लग जाता था, श्रीमद् भगवत गीता की बातें बताने लग जाता था, लाइफ और डेथ के बारे में प्रीच दिया करता था। सुबह होने से पहले मास्टर एक रिवर पे जाता था, वहां पे जाके बाथ लेता और उसके बाद में पूजा पाठ करके और वापस जंगल में चला जाता था। और जब वापस आता था तो कुछ खाने पीने के लिए लाया करता था। जो tiger था वो भी दिन भर में अपने इधर उधर हंटिंग में ही बिजी रहता था। मास्टर उस tiger को बताया करता था कि कैसे पहले वो भी एक नॉर्मल पर्सन था, लेकिन फिर अचानक वो भी महात्मा बुद्ध की तरह अपने घर से एक बार निकल गया और फिर उसके बाद में कभी अपने घर पे वापस नहीं गया। घर वालों ने काफ़ी जगह उसे ढूंढा, लेकिन वो घर पे कभी वापस नहीं गया। अब ये मास्टर चारों तरफ बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गया था कि कोई एक ऐसा पर्सन है जो एक tiger के साथ इस फॉरेस्ट में रहता है। लोग आते थे इनसे मिलने के लिए। एक बार बहुत सारे फार्मर्स आते हैं, बहुत सारे फल फ्रूट वगैरह लेकर आते हैं और वो बोलते हैं कि हम वही लोग थे जब हम उस सिटी में लड़ रहे थे और आपने हमें लड़ने से मना किया, इसलिए हम लोग आपको ये सारी चीज़ें ऑफर करना चाहते हैं। एक सुबह tiger अपने मास्टर के साथ में लेटा हुआ था। उसी समय एक करीब 50 इयर्स की एक ओल्ड लेडी आती है और वो लेडी जैसे ही मास्टर की तरफ आती है, आते ही वो रोने लग जाती है और हाथ जोड़ के बोलने लग जाती है कि मैं आपकी वाइफ हूँ, मैं आपको पहचान चुकी हूँ, आप प्लीज़ घर पे चल लो। वो घर पे चलने के लिए बोलती है और बोलती है कि मैं आपको इस रूप में भी स्वीकार करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन मास्टर बोल देता है कि अब मुझे मोह माया से कोई मतलब नहीं है, मैं पुरानी अपनी लाइफ को पूरी तरह से भूल चुका हूँ, अब मैं अपनी पूरी लाइफ यहीं पे स्पेंड करूँगा, तुम यहाँ से चली जाओ, मैं तुम्हें अपने आशीर्वाद देता हूँ। और वो लेडी वहाँ से चली जाती है। अब राजा जो कि tiger था वो भी बूढ़ा हो चुका था और वो ज़्यादातर अपनी ही केव में बैठा रहता है एक ही जगह पे। अब वो किसी चीज़ को पकड़ने के लिए भाग भी नहीं सकता था, उसके दांत भी टूट चुके थे और मास्टर को पता लग जाता है कि अब राजा का कोई ना कोई अरेंजमेंट करना पड़ेगा, अब राजा को आराम की ज़रूरत है। सो मास्टर ने अरेंजमेंट कर लिया था राजा को एक जू में भेजने की। एक दिन जू का चीफ आता है एक बड़ा सा पिंजरा लेकर। दिखने में ये बहुत ही ज़्यादा काइंड पर्सन लग रहा था, बहुत ही ज़्यादा दयालु पर्सन लग रहा था। इसके हाथ में किसी तरह का कोई हंटर भी नहीं था, कोई विप भी नहीं था और ये बहुत अच्छे से राजा से भी बात कर रहा था। जैसे ये पिंजरे को खोलता है, राजा चुपचाप उसमें चला जाता है और राजा को लेकर ये वहां से चला जाता है। और जाते जाते मास्टर राजा को बोलता है कि मैं तुमसे मिलने बहुत ही जल्दी आऊंगा। और इसी के साथ ये स्टोरी यहीं पे एंड हो जाती है। I hope आप लोगों को स्टोरी काफ़ी अच्छी लगी होगी, साथ ही साथ समझ में भी आ गया होगा। फिर भी अगर किसी तरह का कोई कमेंट, सजेशन, डाउट या क्वेरी है, नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग लिख सकते हैं, मैं ट्राई करूंगा जल्द से जल्द इसका आंसर करने की। इसी तरह के और मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए बने रहिए etc online के साथ। नेक्स्ट वीडियोस तक के लिए have a good day, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।